नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamta Tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल Mamta's Way में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखिए। तो जैसा कि आप लोग को मालूम है कि मैं अपना लास्ट वीडियो डाली थी dishwasher के डेमो और रिव्यू के बारे में, तो आप लोगों ने बहुत अधिक पसंद किया और आप लोग के बहुत सारे डाउट भरे सवाल हैं, सभी का मैं एकदम अच्छे से रिप्लाई दूंगी। और आप लोग के मन में इतनी सारे डाउट भरे सवाल चल रहे हैं कि मैं सुन के घबरा गई हूँ, लेकिन मैं आपके साथ क्लियर कर देती हूँ। अभी जस्ट आप लोग देखिए, अगर इससे आप लोग को कुछ लाभ मिल जाए तो इन सभी महत्वपूर्ण बातों को हम इस वीडियो में जानेंगे कि कौन से बर्तन डालें, कितना बिजली बिल आता है, कितना पानी लेता है, इतना समय क्यों लेता है, इससे अच्छा तो हाथ से धो लेते। आप लोग के इतने भर भर के कमेंट्स आए हैं, तो वो सभी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि कौन-कौन से बर्तन उसमें डाला जाता है dishwasher धोने के लिए और कौन से बर्तन नहीं डाला जाता। और सबसे पहले मैं बता दूं कि देखिए, ढाई घंटा मेरा उस दिन लगा था। बर्तन के आ, मतलब क्वांटिटी के ऊपर है, कितना बर्तन है। जैसे वॉशिंग मशीन वजन करता है ना कपड़ों को, उसके अकॉर्डिंग आपका टाइम लगता है। ठीक उसी प्रकार से ये भी बर्तन पहले वजन करता है, कितना बर्तन है उसके अकॉर्डिंग आपका टाइम लगता है। मैं उस दिन इंटेंसिव पे आपको दिखाई थी, तो इंटेंसिव ऐसा है ना कि उसमें डेढ़ घंटे से लेकर ढाई घंटे तक लग जाता है, बर्तन कितना है उसके अकॉर्डिंग लगता है। क्विक थर्टी में अगर आप सेट करते हैं मशीन को, तो मैं तो मैक्सिमम उसी में यूज करती हूँ। क्विक थर्टी में ही बर्तन डाल के झटपट हमारा हो जाता है। आप लोग बोल रहे थे इतना देर में तो हम बर्तन हाथ से धो लेते, इतना समय लग रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। वो आप, आपको एक तो मोड भी सिलेक्ट करना है, दूसरी बात है कि बर्तन कितना है उसके अनुसार वो मतलब समय लेता है, पानी लेता है और बिजली लेता है। जब आप क्विक थर्टी मोड सिलेक्ट करते हैं, उसमें थर्टी मिनट्स में आपके बर्तन धुल जाते हैं, चिंता करने वाली बात नहीं है। और आप बहुत सारे बर्तन जमा इकट्ठा मत कीजिए, थोड़ा सा ही करके आप धो लीजिए, तुरंत हो जाएगा। आप लोग बोलते हैं कि उतना देर वेट करेंगे तो फिर हमारा काम कैसे होगा, बर्तन तो उसी में फंसे पड़े रह जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, वो आपके ऊपर है। और आजकल जो ही मशीन आ रहे हैं ना, किसी भी तरीके का आप मशीन लीजिए, उसमें पानी सेविंग मोड रहता है, पानी भी सेव करता है, बिजली भी सेव करता है। आपको इसका टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। तो चलिए मैं बता दूं सबसे पहले कि इसमें कौन-कौन से बर्तन हम डाल सकते हैं, वो भी आप लोग को उस दिन डाउट क्लियर नहीं हुआ। और एक चीज़ और, आप लोग बोल रहे हैं कि वो साफ बर्तन आप डाली थी, ऐसा कुछ नहीं है। थोड़ा सा उसके जो मोटे-मोटे जूठे होते हैं उसको हमें धो देना पड़ता है पानी से, उसके बाद हम डालते हैं कि मशीन जल्दी से ख़राब ना हो, ठीक है।
तो उसमें देखिए सबसे पहले आप पीतल के भी बर्तन मशीन में डाल सकते हैं, ये हो गया। दूसरा तांबा का भी बर्तन आप डाल सकते हैं, अगर स्टील के बर्तन में आपका कॉपर का पेंदी है, बॉटम है तो आप डाल सकते हैं। क्रॉकरी आइटम्स में आप कुछ भी डाल सकते हैं, इस प्रकार के कुछ भी। ग्लास का भी आइटम डाल सकते हैं, जल्दी जल्दी से थोड़ा सा बता देती हूँ। लकड़ी आइटम भी डाल सकते हैं, स्पैचुला वगैरह डाल सकते हैं। लोहे का मेरे पास कुछ नहीं था तो ये गैस का जो ऊपर का जो रहता है ना रखने के लिए स्टैंड, ये सब चीज़ें भी आप उसमें डाल के धो सकते हैं। आप देखिए अगर लेना चाहते हैं तो इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं, फ़ायदे हैं। मैं कैसे आपको बताऊं इसके कितने फ़ायदे हैं। और स्टीलनेस स्टील के भी बर्तन आप धो सकते हैं, ठीक है। धोने वाले ये बर्तन है, ये मैं आपको दिखा दी। एल्युमिनियम के कुकर भी आराम से धो सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, एकदम साइन करता है ये कुकर। इस प्रकार से आपको डालनी है, ठीक है। तो ये हो गया हमारी डालने वाली चीज़ें जो उसमें हमें डालकर धोनी है, ग्लास हो कुछ भी हो। आगे चलिए जान लेते हैं कि कौन सी चीज़ें उसमें हमें नहीं डालनी है, जो कि मैं एक्सपीरियंस की हूँ, मैं डाली थी तो मुझे उसका रिजल्ट सही नहीं मिला। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि ये जो एनोडाइज्ड, हार्ड एनोडाइज्ड ये कुकर है ना, मैं डाली थी, ये मेरा नया कुकर था। उसमें जो टैबलेट्स हम डालते हैं ना, तो इतने बर्तनों को साइन करने के चक्कर में पता नहीं इसके ऊपर उसका इफेक्ट सही नहीं पड़ा और इसमें स्पॉट जैसा थोड़ा सा हो गया, क्योंकि ये जो एनोडाइज्ड बर्तन होते हैं ना, इसमें शाइनिंग बहुत अधिक रहता है और ये ऐसे ही चमकते रहते हैं, देखिए पूरे चमक रहे हैं। लेकिन मेरा ये, मैं ये नहीं डाली थी, ऊपर का जो ढक्कन नहीं डाली थी, बस कुकर डाली थी। तो ये देखिए कुकर का हमारा थोड़ा सा ना साइन चला गया है। तो आप एनोडाइज्ड बर्तन जैसे, जैसे कि ये तवा है मेरा, लोहे का तवा है तो आप डाल दीजिएगा, ठीक है। मैं लोहा भी दिखाई हूँ। प्लास्टिक की चीज़ें नहीं डालनी है। कांच का ये ढक्कन अगर ऐसा आपके पास है तो इसको आप एकदम डाल सकते हैं, इसका कुछ नहीं होगा, ये जलता नहीं है, ठीक है। कांच का आप ढक्कन डाल सकते हैं। ये एनोडाइज्ड देखिए, मैं कई एनोडाइज्ड दिखा दी, इसको मैं नहीं डालती हूँ क्योंकि मैं कुकर डाल के मुझ मैंने एक्सपीरियंस किया है, साइन चला जाता है। तो ये, ये जो नॉन स्टिक कढ़ाई है, अगर 30 मिनट्स के लिए बीम वगैरह से आप डाल सकते हैं, बीम डालते हैं या कोई और भी डिटर्जेंट्स, क्योंकि टैबलेट्स जो है बहुत अधिक हार्ड है तो वो ख़राब कर देता है। तो आप ना, आप चाहे तो बीम के साथ इसको धो सकते हैं, लेकिन उतना क्लीन नहीं करता बीम जो लिक्विड है, जेल है, तो ढक्कन लेकिन आप डाल सकते हैं। ये सब बर्तन आपको नहीं डालने हैं। जैसे ये भी नॉन स्टिक है तो इसका ढक्कन आप डाल दीजिएगा, स्टील का है लेकिन ये फाइबर है, ये नहीं ख़राब होता है, लेकिन इसको मत डालिएगा। क्या हो रहा है, साइन चला जा रहा है इसका, लेकिन बीम के साथ थोड़ा बहुत साइन नहीं जा रहा है। बीम से अगर आप धोना चाहते हैं तो, लेकिन बीम उतना साफ नहीं कर पा रहा है। तो यही मैं सोची कि आप लोग के साथ जो आपके डाउट भरे मतलब सवाल थे, कौन से बर्तन डालें कौन से बर्तन नहीं डालें, इसको लेके मैं सोची कि दो जगह सेपरेट करके आपको दिखा दूं कि आपको पूरा कंठस्थ हो जाए, याद हो जाए कि इसमें क्या डालना है और कौन से बर्तन उस मशीन में मतलब डिश वॉशर में नहीं डालना है। और आप लोग का एक सवाल रहा कि दीदी ये कितने का है, तो देखिए, और ये आ, मतलब इसका साइज कितना बड़ा है, तो देखिए थर्टीन प्लेट्स के लिए ये हमारा मशीन है, Bosch कंपनी का है। और पानी और बिजली दोनों चीज़ इसमें सही मतलब लेता है, ऐसा नहीं बहुत अधिक बिजली बिल आता है, बहुत अधिक पानी लगता है, ऐसा कुछ नहीं है। और ये मशीन जो है हम अमेज़ॉन पे भी अवेलेबल है और ये आपको फ्लिपकार्ट पे भी मिल जाएगा। और इसका प्राइस आप लोग पूछ रहे थे, बार बार पूछ रहे थे एक ही सवाल, ऐसे मैं लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ, फिर भी बता दे रही हूँ। आपको ना ये फोर्टी थ्री थाउजेंड से लेके फोर्टी फाइव थाउजेंड के बीच में आ, मतलब आप ले सकते हैं। और मान लीजिए कभी-कभी ऑफ़र भी आते हैं तो आप चाहें ऑफ़र में ले सकते हैं, तो और भी एक दो हज़ार आपका कहीं कम लगे, तो इस प्रकार से इसका प्राइस है। और आप लोग जितना डर रहे हैं ना कि बहुत झंझट है, बहुत झमेला है बर्तन को अरेंज करने में, सजाने में, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग कर रहे हैं ना, यूज कर रहे हैं, हमें पता चल रहा है। वो मैं आप लोग को धीरे धीरे स्लो स्लो करके दिखाई थी कि आप लोग को अच्छे से मतलब समझ में आ जाएगा मेरी पूरी बातें, तो इसलिए मैं आपको थोड़ा सा समझाने के लिए धीरे धीरे की थी, उतना समय नहीं लगता। लेकिन जो वर्किंग लेडीज़ है ना, उनके लिए तो रामबाण है। आप लोग देखिए, लेने का दिल करे तो लीजिए, अगर नहीं दिल करता है बाद में भी ले सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं। देखिए अभी इसको जूठा बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं, आप लोग बोल रहे थे कि नहीं जूठा बर्तन नहीं था, थोड़ा सा मैं अच्छे से खंगाल के साफ करके ही डालती हूँ, लेकिन आपको ऐसे भी डाल सकते हैं, कोई झमेला नहीं है, कोई झंझट नहीं है। आप लोग पूछते हैं कि कुकर डाल सकते हैं, देखिए ऐसे तो मैं सब आपको दिखा दी कौन सा बर्तन इसमें डालना है नहीं डालना है, एक बार चेक कर लीजिए ये कुकर जूठा है कि नहीं है, नहीं तो आप लोग बोलेंगे कि नहीं धोया हुआ कुकर आप डाल दिए हैं। तो देखिए कुकर भी इतना बड़ा बड़ा भी कुकर आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एल्युमिनियम का और स्टील का कुकर इसमें आराम से हम डाल सकते हैं। इसका सीटी निकाल के और ये ढक्कन भी मैं डाल दूँगी, कोई झंझट वाला चीज़ नहीं है। आप लोग बोल रहे हैं कि ज़्यादा समय लेता है, तो आप क्विक थर्टी पे भी डेली यूज कर सकते हैं। अभी देख लीजिए, फिर आप लोग बोलेंगे कि नहीं बर्तन जूठा नहीं था, क्या ये जूठा है कि नहीं, आप लोग खुद चेकआउट कर लीजिए। आज मैं दिखा के ही इसमें बर्तन लोड करूँगी, क्योंकि देखिए ये दूध का पतीला है, कितना गंदा है, है कि नहीं है बताइए। और आप लोग बोल रहे हैं कि नहीं साफ है, मैं थोड़ा सा ना वीडियो बड़ा हो जाता है इसलिए मैं पूरा एक एक चीज़ आपको दिखाई नहीं थी और इसमें मैं लोड करते गई, तो आप लोग सोचे कि नहीं ये जूठा नहीं है। हाँ साफ है, देखिए मैं इतना गंदा गंदा इसमें बर्तन डाली हूँ, आप देख लीजिए। और थोड़ा सा ना मैं वीडियो बड़ा हो जाता है इसलिए स्पीड में करके आपको दिखा दी थी। देखिए सब जूठे हैं, देखिए कैसे विश्वास दिलाऊँ आपको। ये बहुत अच्छा है, अगर आप लेना चाहते हो तो आप खुद यूज कीजिएगा तो आपको पता चलेगा कि मैं जूठा बर्तन इसमें रख रही हूँ या साफ रख रही हूँ। जब इसकी सफाई आपको दिखेगी फिर आप बिलीव कीजिएगा। नज़दीक से देखेंगे तो सब में जूठा लगा हुआ है। वीडियो बड़ा हो जाएगा ना, कितना हम दिखाएंगे। देखिए ये देखिए इसमें सब में जूठा लगा है, वो लाइट की वजह से साइन कर रहा है तो आपको लग रहा है कि धोया हुआ बर्तन है, ऐसी बात नहीं है। आज मैं इसलिए मैं सोची कि बिल्कुल नज़दीक से जूम करके आपको जूठा दिखाऊं। और देखिए इसमें कोई ऐसा झमेला वाला बात नहीं है, आप लोग बोल रहे हैं कि इससे अच्छा तो हाथ से धो लेते, ये कर लेते, ऐसी बात नहीं है। इसको जैसे तैसे भी डाल दीजिए ना, थोड़ा सा हम लोग एडजस्ट करके डालते हैं कि ज़्यादा बर्तन आ जाए, एक दो टाइम का बर्तन आ जाए, इसलिए हम थोड़ा सा इसको एडजस्ट करके आपको धीरे धीरे समझाए थे। आप जैसे तैसे भर के भी इसको कम समय के लिए भी, ऐसा नहीं है कि हम दस मिनट में तो हाथ से धो लेंगे, धोने के लिए तो हम कुछ भी कर लेंगे, लेकिन वही है, इसमें बस एक टिकिया डालना है, बंद करना है। बाकी चीज़ तो मैं बता दी थी, जो ही डालो वो कुछ दिनों के लिए हम भूल जाएंगे आगे डालना, लेकिन बस डेली अगर आप यूज कर रहे हैं तो बस एक टिकिया डालना है आपको, और डाल के इसको आपको बस बंद कर देना है। यही टिकिया है जो कि उस दिन मैं दिखा चुकी हूँ, फिर भी आप लोग के इतनी कमेंट्स आ रहे थे तो मैं सोची फिर डाल दूँ। और देखिए डाल के बस इसको आपको ये जो एरो दिखा रहा है, इस एरो को ऐसे क्लोज कर देना है बस, और बर्तन लोड हो गया, बंद कर दीजिए। तो देख लीजिए आज मैं कढ़ाई भी डाली हूँ आप लोग के डिमांड की वजह से, कुकर भी डाल के दिखा दी, उस दिन नहीं डाली थी, बस प्लेट्स वगैरह डाली थी। देखिए सारे बर्तनों को मैंने इस प्रकार से मतलब लोड कर दिया। आप जैसे तैसे भी डाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है इतना सुंदर से सजाने की, कोई झमेला नहीं है। एक टिकिया इधर डालना है वो टैबलेट्स, और डाल के उस टैबलेट को और बस आपको बंद कर देना है। आप थर्टी मिनट्स के लिए भी कर सकते हैं और आपकी मर्जी के ऊपर है। और ये जो है ना बर्तन के वजन के ऊपर ये समय लेता है, और ऐसा नहीं है कि बहुत अधिक बिजली लगेगा, बहुत अधिक पानी लगेगा, जो कि मैं बता चुकी हूँ आपको। और देखिए पूरे अच्छे से मैं भर दी हूँ जितना मेरे पास बर्तन था, जो थोड़ा बहुत ना जैसे गंदा भी हो जाता है बर्तन, वो भी मैं डाल के इसमें थोड़ा सा साफ़ कर लेती हूँ, तो एकदम चमक जाते हैं बर्तन, कोई टेंशन नहीं है। और देखिए आप लोग के कहने की वजह से मैं दोबारा दिखा रही हूँ, नहीं तो मैं कभी नहीं दोबारा से दिखाती। आप लोग बिलीव नहीं कर रहे थे कि बर्तन गंदा है, तो इसलिए आज मैं पूरी तरीके से गंदा ही उसको बिल्कुल पानी से नहीं धोई और गंदा ही आपको दिखाई। और देखिए अभी आपके सामने मैं बंद करी हूँ, आपके सामने ही मैं इसको अनलोड करूँगी। तो देखिए इसको करके, और मैं चाहूँ तो इसको क्विक थर्टी के लिए भी कर सकती हूँ, इंटेंसिव पे इसलिए धोती हूँ कि थोड़ा सा ना और अच्छे से साफ़ हो जाता है। आप चाहें तो देखिए यहाँ पे एक्सप्रेस स्प्रिंकल दिया है, ऑटो दिया है, क्विक थर्टी, क्विक पे भी मैं कर सकती हूँ, ट्वेंटी नाइन मिनट्स में ही हो जाएगा। देखिए इको भी अप करके दिखा देती हूँ, एक घंटा पच्चीस मिनट लेता है इको। प्री रिंस पे देखिए कितना लगता है, फिफ्टीन मिनट्स लगता है। तो ये तो टोटल आपके ऊपर है ना, थोड़ा सा बर्तन है, हाफ लोड करना है, थोड़ा ही सा आपको धोना है, तो कढ़ाई कुकर नहीं है तो आप क्विक थर्टी पे धो लीजिए ना, सबसे आसान है और कम में हो जाता है, पानी भी कम लगेगा, बिजली भी कम लगेगा। लेकिन मैं थोड़ा सा इंटेंसिव पे इसलिए धोती हूँ कि जितनी भी मतलब दूध का जो पतीला है, कुकर कढ़ाई में थोड़ा सा समय लगता है, जैसे हल्के फुल्के बर्तन है तो आप क्विक थर्टी कर लीजिए, लेकिन जो भारी बर्तन है जिसमें बहुत अधिक जूठा वगैरह लगने का मतलब ये रहता है, डर रहता है कि साफ़ नहीं होगा, तो इसलिए मैं इंटेंसिव कर देती हूँ। तो देखिए आज कितना कम ले रहा है। तो आप लोग डर गए थे कि इतना में तो हम हाथ से धो लिए रहते हैं, तो ऐसी बात नहीं है। आप एक बार ले के चेकआउट कीजिए, फिर आपको मेरी बातों पे भरोसा होगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसको अब स्टार्ट कर देती हूँ। स्टार्ट कर दूँगी, ये अपना फंक्शन इसका शुरू हो जाएगा और इसको मैं निकालूंगी फिर भी आपको दिखाऊंगी। तो चलिए दोस्तों इसको ओपन करती हूँ दोबारा से। आप लोग के कहने पे देखिए मैं ये वीडियो बनाई हूँ और ये जीरो जीरो हो के स्टॉप हो गया है, मतलब ये धुल गया और ये बहुत गर्म है, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन फिर भी है। लेकिन इसको प्रेस करके खोलती हूँ। अब तो आप लोग भरोसा कीजिएगा ज़रूर कि साफ़ कैसा किया है। अब देख लीजिए आप लोग गंदा है कि नहीं है, आप लोग बिलीव नहीं कर रहे थे ना। अभी आप देखिए कि ये बर्तन हमारे कैसे चमक रहे हैं, क्या हुआ है इसमें। इतनी बर्तन मैं डाली हूँ और दो टाइम का मैं इकट्ठा करके डालती हूँ, क्योंकि इतना एक्सपेंसिव इसमें हम टैबलेट डालते हैं और फिर थोड़ा सा धोते हैं तो लगता है कि जैसे कुछ ज़्यादा ही पड़ता है, तो इसलिए देखिए तो ये मैं डाली थी। अभी अब तो आप लोग कहेंगे कि नहीं कि साफ़ धोया है कि नहीं धोया है, अभी तो आपको दिख रहा होगा ना, अभी तो साफ़ है कि नहीं है, वो भी मैं दिखा देती हूँ। कढ़ाई आप लोग पूछ रहे थे, तो ये हमारी नॉन स्टिक कढ़ाई है। देखिए इसका क्या रूप हुआ है, ये नॉन स्टिक है, तो ऑयली बर्तन को ज़्यादा नहीं चमकाता है। इसमें पॉलिश था तो ये मैं बहुत सारा निकाल दी हूँ रगड़ के, बाकी सब नहीं निकलता है। ये जो बोलते हैं ना अच्छा वाला कंपनी का नॉन स्टिक का ये नहीं था, तो ये नहीं निकलता है मेरा। तो ऐसे अगर कढ़ाई जल जाता है तो उतना साफ़ नहीं करता है, थोड़ा बहुत जैसा आप सोच रहे हैं। स्टील क्रॉकरी जो कि मैं कई बार बता चुकी हूँ, और ग्लास के बर्तन वगैरह ये अच्छा साफ़ करता है। कुकर देखिए, आप लोग पूछते हैं कुकर धोता है कि नहीं, देखिए कुकर कैसे साइन कर रहा है, देख रहे हैं, जितना इससे हो सकता है ये साइन कर देता है। तो देखिए एल्युमिनियम का कुकर और स्टील का, जो कि मैं बता चुकी हूँ आपको। ढक्कन देखिए, ये इसमें पता नहीं क्या रहता है टैबलेट्स में, थोड़ा सा बर्तन का साइन तो चला जाता है नॉन स्टिक बर्तन डालो तो, लेकिन स्टील वगैरह का जो है ना बहुत सुंदर क्रॉकरी वगैरह बहुत सुंदर साफ करता है। अब तो आप लोगों को विश्वास हो गया होगा ये साफ है कि नहीं है। देखिए ये दूध का जो पतीला था उस दिन भी मैं दिखाई थी, फिर भी आज आप लोग के कहने पे दिखा दे रही हूँ। देखिए तो और ये जैसे ये नॉन स्टिक जो बर्तन खराब हो गया है, ऐसे तो इसमें नियम नहीं है, मैं बता चुकी हूँ, लेकिन जो ख़राब हो गया उस दिन भी मैं डाली थी, आपको दिखाई नहीं। ये नॉन स्टिक जो ख़राब हो गया इसको मैं यूज बहुत कम करती हूँ, थोड़ा बहुत। तो ये देखिए इसका साइन चला जाता है, इसलिए नॉन स्टिक बर्तन इसमें नहीं डालना है। और लेकिन ये ख़राब है तो मैं डाल देती हूँ, छोटा मोटा यूज करती हूँ। तो ठीक है, ऊपर का आपने देख ही लिया। अब तो बिलीव करेंगे ना कि ये कितना साफ़ किया है। देखिए ये कॉपर का देखिए इसका बॉटम है, ये सॉस पेन है, तो देखिए इसको भी कितना आपने देखिए ये है तो मशीन है ना, आदमी तो नहीं किया है। थोड़ा बहुत मान लीजिए कहीं स्पॉट रह जाता है तो आप भी धो सकते हैं, लेकिन ये पूरे तरीके से कर देता है, हमें करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अभी आप लोग देख रहे हैं ना, आप लोग बोलते हैं धोया हुआ बर्तन में डाल देती हूँ। देखिए आप लोग पूछते हैं कि पलट के बर्तन रखना इसमें है क्या, तो देखिए क्यों रखा जाता है मैं दिखा देती हूँ। अगर पलट के नहीं रखेंगे, ये देखिए गलती से ये जो प्लेट है ऐसे हो गया था ऊपर की तरफ, तो इसमें पानी रुक गया है, ठीक है, तो इसलिए पलट के रखा जाता है। इसको मैं गिरा देती हूँ पानी को, इसलिए इसमें नियम है कि बर्तन को पलट के रखते हैं। देखिए सारे बर्तन साइन कर रहे हैं। अभी मैं आपको गंदे दिखाई थी कि नहीं दिखाई थी, आप बिलीव कीजिएगा आप लोग तो देख लीजिए। तो यही मुझे दिखाने का मकसद था। आप लोग बहुत कमेंट्स आपका आया था कि आप साफ बर्तन डाली हैं, साफ डाली हैं, ऐसा नहीं है। देखिए ये कितना गंदा स्पैचुला मैं डाली थी, आपको याद होगा, देखिएगा शुरू में, और देखिए सब कुछ साइन कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे आप भी मतलब जैसे देखिए डिश वॉशर अगर घर में है तो थोड़ा बर्तन ज़्यादा चाहिए, क्योंकि थोड़ा थोड़ा डालने पे ना आप ही का मीटर ज़्यादा आएगा, पानी ज़्यादा लगेगा, और जैसे एक साथ डालने से ना थोड़ा बहुत समय ज़्यादा लगेगा, लेकिन बहुत सारा काम एक ही साथ, एक ही टैबलेट में आपका काम इतना सारा हो जाएगा। तो दो सेट भी आप बर्तन रख सकते हैं अगर रखना चाहें तब, ठीक है। तो यही हम मुझे दिखाना था। देखिए सब कुछ आपने देख ही लिया
ये तो यही तक का था हमारा वीडियो। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोग को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए।